हमारी मांग ये है, अभी तो NIA ये बम विस्फोट या वो जो जिलेटिन वाला मामला है उसकी जांच कर रही है और उसी में उनको अरेस्ट किया है। और हत्या का मामला या मनसुख के मौत का मामला जो है ये अभी भी एटीएस के पास है। मुझे पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, पर उसमें जिस प्रकार से एटीएस ने कार्रवाई करनी चाहिए ऐसी कार्रवाई होती हुई दिखती नहीं है, क्योंकि इतने सारे एविडेंस मेरे जैसे पुलिस के बाहर के व्यक्ति को अगर मिल सकते हैं तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि पुलिस के पास इससे ज्यादा एविडेंस है। और इतना ही नहीं तो एटीएस और NIA ये दोनों के पास कुछ ऐसे टेप्स हैं जिसमें मनसुख की आवाज है और जिसमें Sachin Waze ने उनको क्या-क्या कहा है इसकी पुष्टि भी होती है। तो इतने सारे एविडेंस होने के बावजूद अभी भी जो उनके मौत की केस है उसमें एटीएस की ओर से शुरुआत में कुछ एक्शन दिखा, उसके बाद एक्शन दिखाई नहीं पड़ता। अब हमारी मांग तो यह है कि चूंकि ये कनेक्टेड मामला है, वैसे तो पहली कार्रवाई एटीएस ने करनी चाहिए थी और उनको ये हत्या के मामले में अरेस्ट करना चाहिए था और उसके बाद उनकी कस्टडी NIA को जानी चाहिए थी, लेकिन एटीएस ने उसमें देरी की है। और अब कनेक्टेड मामले में हम तो ये मानते हैं कि अब हत्या का मामला भी चूंकि ये कनेक्टेड मामला है और वो सबसे बड़े इसकी कड़ी है मनसुख हिरेन जो है, इसलिए वो मामला भी अब NIA को टेक ओवर कर लेना चाहिए और उसमें भी जो सबूत आज NIA के पास है या एटीएस के भी पास है, मैं कोई एटीएस पर अविश्वास नहीं दिखा रहा, पर कहीं ना कहीं मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि क्या एटीएस पर कोई दबाव है। मैं दबाव है ऐसा मेरा कहना भी नहीं है, पर जिस प्रकार के एक्शंस होनी चाहिए वो होती हुई मुझे दिखाई नहीं पड़ती। और इसलिए अगर ऐसी बात है तो कनेक्टेड मामला ये NIA को जाना चाहिए और तुरंत इस मामले में भी, और मेरा मानना ऐसा है कि इस मामले में ये जो सारा घटनाक्रम है ये अकेले Sachin Waze नहीं कर सकते, और इसलिए इसमें कौन-कौन है इसका भी विचार कि निश्चित रूप से किया जाना चाहिए।